राजसान के खेल मंतरी अशोक चानना ने इस्तिफे की पेशकश कर दी उन्होंने सीम के प्रधान से चीव कुल्दी प्राखा पर विभाखों में कबजा करने का बड़ा आरोप लगाया इस पर मामले में मुख्य मंतरी अशोक घलोत ने बड़ा बियान दिया A.N.I. की एक ट्वीट के मुताबिक सीम घलोत ने का कि अशोक चानना काम के बहुत दबाब में है हो सकता है उन्होंने तनाओ में आकर बयान दिया हो हमें इसे गंबिरता से नहीं लेना चाहिए हमें उनसे बात करेंगे मालुम हो कि चानना ने अपने ट्वीट में सीयम घलोट से कहा कि उन्हें जलालत भरे मंत्री पद से मुक्त करें अशोक चानना ने अपने ट्वीट में लिखा कि मुख्या मंत्री जी मेरा आपसे व्यक्तिगत अन्रोध है कि मुझे इस जलालत भरे मंत्री बद से मुक्त करें मेरे सभी विभागों का चार्च कुल्दी प्रांखा को दे दिया जाए क्योंकि वेसे भी वो ही सभी विभागों के मंत्री है जानकारों की माने तो चानना कुल्दी प्रांखा के दखल से नराज है इस वज़े से उनोंने इस्तिफ़े की पेशकाश की मुख्यमंत्री अशोग गलोत ने सफाई देते वे का कि चानना ने किस वज़े से ये किया अभी उनसे बात नहीं हुई हो सकता है वह कुछ टेंशन में हो चानना क्या रोप पर भी अशोग गलोत ने कहकर सफाई देने की कोशिश की राजस्तान में ग्रामिन ऑलंपिक के आयोजन की जिम्मेदारी अशोग चानना के पास में है ये काफी बड़ा काम है में गलोत सरकार की मंतरी शकुंतला रावत ने चानना वाले मस्ते पर परतिकिरिया देते वे छोटी मोटी बाती हो सकती है और चानना साब ने जो कहा वो बैठ कर बात करनी चाहिए हर आदमी अपने तरीके से करता है CM का जो काम करने का तरीका है जिस तरीके से बज़ट पेश्ट किया शायद राजस्तान में ऐसा बज़ट नहीं आया कभी किस तरीके से का मेरी जानकारी में नहीं मैं कोई टिपनिन नहीं करना चाहती मुझे तो नहीं लगता कि किसी का अगर कोई काम नहीं होता तो बिरोक्रेसी कौन सी अलग मशीनरी होती है वो भी अपने आदमी होते हैं बिरो रिपोर्ट डीपीके न्यूज